हाँ जी बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, है ना? चलो फिर इस पढ़ाई के सफर को आगे बढ़ा देते हैं और बात करते हैं आज के अपने लेक्चर की, ठीक है, जिसका नाम है डीएनए प्रतिकृति की क्रियाविधि, ठीक है। अभी लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या देखा था? डीएनए प्रतिकृति को देखा था, है ना। अब क्या समझेंगे हम, उसकी क्रियाविधि क्या है। इंटरेस्टिंग है, समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लीजिए, आगे बढ़ जाते हैं, चलो, है ना। तो डीएनए प्रतिकृति की जब हम बात करते हैं तो लास्ट में हमने क्या देखा था, हमने बात करी थी सेंट्रल डॉगमा के बारे में पहले, है ना। सेंट्रल डॉगमा के बारे में हमने बात करी थी, ठीक है। सेंट्रल डॉगमा के नियम के हिसाब से क्या होना चाहिए, इसके नियम के हिसाब से डीएनए, है ना, डीएनए से क्या बना आपका, आरएनए बना, आरएनए से क्या हुआ, प्रोटीन सिंथेसिस, है ना, क्या हुआ, प्रोटीन सिंथेसिस हुआ। अब यहां पर जो डीएनए से डीएनए से आरएनए बनेगा, हाँ कैसे बनेगा, तो यहां पर कौन सी क्रिया आएगी, हाँ कौन सी क्रिया आएगी, तो यहां पर आपका आएगा अनुलेखन, अनुलेखन, जिसको हम क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, ठीक है। और यहां पे क्या है, यहां पर आपका क्या है, अनुवादन, ठीक है, जिसको हम ट्रांसलेशन बोलते हैं, ठीक है, ट्रांसलेशन, ठीक है ना। यहां पे बात करी थी हमने ये। अब हमने क्या बोला था कि डीएनए से डीएनए का जो निर्माण होता है, है ना, कि डीएनए से डीएनए के निर्माण को क्या बोलते हैं हम, इसको हम बोलते हैं डीएनए प्रतिकृति, है ना। क्या बोला हमने इसको, डीएनए प्रतिकृति, यानी कि डीएनए रेप्लिकेशन, ठीक है। तो ये क्या है, अभी तक हमने बात करी थी, करेक्ट, बिल्कुल यही बात करी है अभी तक हमने, है ना। यहां तक सबको क्लियर हो गया है, चलो वेरी गुड। अब डीएनए प्रतिकृति के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, थोड़ा सा जान लेते हैं कि डीएनए प्रतिकृति क्या है। तो यहां पर आप क्या लिखोगे कि डीएनए श्रृंखला के द्वारा, डीएनए श्रृंखला के द्वारा नई डीएनए श्रृंखलाओं का बनना डीएनए प्रतिकृति डीएनए प्रतिकृति कहलाता है, कहलाता है, ठीक है। अब यहाँ क्या हो रहा है, अब इसी के द्वारा, इसी के द्वारा जनक से लक्षण संतति में जाते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहली चीज जो डीएनए प्रतिकृति के बारे में हमने बात करी थी वो यही थी कि डीएनए श्रृंखला के द्वारा नई डीएनए श्रृंखलाओं का बनना डीएनए प्रतिकृति कहलाता है और इसी के द्वारा जनक से लक्षण संतति में जाते हैं, ठीक है ना। अब दूसरे नंबर पे हमने क्या देखा, दूसरे नंबर पे हमने बोला कि डीएनए प्रतिकृति, डीएनए प्रतिकृति, डीएनए प्रतिकृति के समय के, के समय डीएनए की, डीएनए की दोनों श्रृंखलाएं अलग होकर टेम्पलेट के रूप में कार्य करती हैं, टेम्पलेट के रूप में कार्य करती हैं, ठीक है। तथा अपने साथ, अपने साथ नई पूरक श्रृंखलाओं का निर्माण भी करती हैं, निर्माण भी करती हैं, ठीक है। तो दूसरी चीज में हमने क्या सीखा, यहाँ पर हमने देखा कि डीएनए प्रतिकृति के समय डीएनए की दोनों श्रृंखलाएं अलग हो जाती हैं, ठीक है। ये आपका क्या रहा, ये फाइव डैश टू थ्री डैश और थ्री टू फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, डीएनए प्रतिकृति के समय ये श्रृंखलाएं ऐसे बन जाएंगी, फाइव टू थ्री और ये बन जाएगी आपकी थ्री टू फाइव, ठीक है। अलग होकर दोनों क्या बन गई, ये टेम्पलेट बन गई। अब यहाँ पर टेम्पलेट के रूप में ये काम कर रही हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये दोनों अपने पूरक श्रृंखलाओं का निर्माण करती हैं, मतलब इसने यहाँ पर एक श्रृंखला बना दी, इसने यहाँ बना दी, ये थ्री डैश टू फाइव हो गया और ये फाइव टू थ्री हो गया। तो ये जो पुरानी वाली है ये क्या कहलाएंगी, टेम्पलेट कहलाएंगी, और ये जो नई वाली है ये क्या कहलाएंगी, पूरक कहलाएंगी। ठीक है, टेम-, पूरक कौन सी है, नई वाली, और टेम्पलेट क्या है, पुरानी। ठीक है, क्लियर ये दोनों चीजें, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब जिससे क्या होता है, हम्म, जिससे नए डीएनए, नए डीएनए खंड में एक श्रृंखला जनक डीएनए की तथा दूसरी श्रृंखला, दूसरी श्रृंखला नई होती है। ठीक है, इसीलिए या इसलिए डीएनए प्रतिकृति अर्ध संरक्षी होती है। ठीक है, इसीलिए डीएनए प्रतिकृति अर्ध संरक्षी होती है। ये तीनों चीजें उम्मीद करती हूँ यहाँ पर आपको समझ में आ गई होंगी कि मैम आपको क्या समझाना चाहती हैं डीएनए के बारे में। क्लियर ये चीज बताओ। हम्म, यहाँ पे सिंपल सी चीज है, मैं आपसे बोल रही हूँ कि ये जो दो बनी है श्रृंखला, है ना, इसके सामने बनी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं कि ये जो पुरानी वाली है, एक हमारी जनक है, ठीक है, जो पुरानी वाली है वो जनक है, और जो दूसरी श्रृंखला है ये क्या है, नई होती है, ठीक है। और इसीलिए डीएनए प्रतिकृति क्या है, अर्ध संरक्षी होती है। क्लियर बिल्कुल, है ना, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ जाते हैं और देखो इसको समझते हैं, कैसे समझेंगे इसको। हाँ देखो कैसे समझेंगे। हमने क्या कहा कि ये क्या है, डीएनए है, है ना, ये डीएनए टेम्पलेट है, ठीक है। ये क्या है, ये आपके डीएनए टेम्पलेट है। यहाँ क्या हो रहा है, मैंने कहा फाइव टू थ्री डैश है, थ्री टू फाइव डैश है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या कहा कि डीएनए का निर्माण को डीएनए से डीएनए के निर्माण, जो डीएनए से डीएनए का निर्माण है, डीएनए से डीएनए का निर्माण जो है वो क्या कहलाता है आपका, डीएनए प्रतिकृति।
ठीक है, क्या कहलाता है वो आपका? डीएनए प्रतिकृति कहलाता है। और हमने क्या कहा कि इसके लिए क्या यूज होती है? अर्ध संरक्षी विधि। ठीक है, इसके लिए क्या यूज हो रही है? अर्ध संरक्षी विधि यूज हो रही है। तो मैंने कहा कि हमारे पास दो टेम्पलेट हैं, हम्म, दो हैं। तो यहाँ पर ये अपने समांतर क्या बना लेगा इस तरीके से, एक तो ये बन गया थ्री टू फाइव डैश बन गया ये, और दूसरा क्या बन गया यहाँ पर, यहाँ बन जाएगा फाइव टू थ्री डैश बन जाएगा। ठीक है, बन गया है। अब हमने क्या कहा कि पहले वाली श्रृंखला क्या है, हम्म, कि ये जो पहले वाली श्रृंखला है ये क्या है, ये पहले वाली है, पहले वाली श्रृंखला। ठीक है, जो पहले वाली श्रृंखला है क्या है, ये टेम्पलेट है। ठीक है, टेम्पलेट है ये पहले वाली श्रृंखला। ठीक, वहीं जब मैं इस दूसरे की बात करती हूँ, ये जो नई वाली है, ठीक है, ये भी क्या है, नई वाली है, और ये भी क्या है, नई वाली है, ये क्या है, पूरक है, है ना, क्या है ये, पूरक श्रृंखला। ठीक है, दो, ये क्या है, पूरक श्रृंखला, ये भी क्या है, पुरानी है, और ये भी पुरानी है, तो ये क्या है, टेम्पलेट श्रृंखला है। ठीक है, ये दोनों चीजें यहाँ पे क्लियर। ये नहीं, मैंने क्या कहा कि इन दोनों ने जो पुरानी वाली है, जो पुरानी वाली श्रृंखला है, ये क्या करेंगी, ये अपने प्रति समांतर निर्माण करती हैं। किसका, श्रृंखला का। ठीक है, अब बताओ, इतनी बात सब बच्चों को समझ में आ गई? हम्म, बोलो, समझ में आ गई आप लोगों को ये चीजें? हम्म, अब मत बोलना कि मैम समझ में नहीं आई है, ठीक है, क्योंकि इससे ज़्यादा क्या ही एक्सप्लेन करूं कि एक एक चीज़ आपको एक एक लाइन इस तरीके से लिख के बना के समझा दी है। समझ में आ गया है ना? चलो बहुत बढ़िया। अब आते हैं डीएनए प्रतिकृति की क्रियाविधि। ठीक है, तो यहाँ पर क्रियाविधि में क्या है, कुछ एंजाइम यूज होते हैं। इसकी जो क्रियाविधि होती है इसमें एंजाइम्स यूज होते हैं। ठीक है, एंजाइम क्या हो रहे हैं, यूज हो रहे हैं, जो क्या करते हैं ये है क्या करते हैं, ये जो डीएनए प्रतिकृति होती है, डीएनए प्रतिकृति होती है उसको सक्रिय करते हैं।
ठीक है, हाँ, इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई। इसको क्या करते हैं, सक्रिय करते हैं, यानी कि एक्टिव करते हैं, तभी तो एंजाइम की हेल्प से यहाँ पर सारा खेल होता है भाई। सारा काम किन की हेल्प से हो रहा है, यहाँ पर एंजाइम की हेल्प से हो रहा है, सारा का सारा, कुछ भी इनसे छुपा हुआ नहीं है, कुछ भी इनसे अलग नहीं है। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। अब जो सबसे पहला एंजाइम आपके पास आता है, हम्म, मैं सबसे पहले एंजाइम की बात कर रही हूँ। सबसे पहला एंजाइम आपके पास कौन सा आ रहा है, डीएनए हेलिकेज। डीएनए हेलिकेज एंजाइम, ठीक है, सबसे पहला एंजाइम ये आ रहा है। अब बात यह है कि इस डीएनए हेलिकेज का काम क्या है, इस एंजाइम का। आप में से ऐसे कितने बच्चे हैं जिनको सच में पता है कि डीएनए हेलिकेज का एंजाइम क्या काम करता है? बताओ मुझे, कितने बच्चों को मालूम है? सच्ची सच्ची बताना बिल्कुल, है ना, झूठ नहीं बोलना बिल्कुल। हाँ, कितने बच्चों को मालूम है बोलो? पढ़ लो भाई, पढ़ लो बच्चों मेरे, पढ़ लो, नहीं पढ़ोगे तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगी, समझ गए? हाँ, तो कितने बच्चों को मालूम है बताओ ये क्या काम करता है? भाई साहब, ये डीएनए श्रृंखला को खोलने का काम करता है। डीएनए जो श्रृंखला होती है उसको खोलने का काम करता है। ठीक है, बताऊंगी अभी कैसे करता है, ठीक है ना, अभी बताऊंगी कैसे करता है डीएनए की श्रृंखला को खोलने का काम। चलो दूसरे पॉइंट पे आ जाते हैं। दूसरा कौन सा आता है हमारे पास, बताओ दूसरा कौन सा आता है? डीएनए, यार बताया करो, ऐसे मत करा करो। ट्रोपो आइसोमरेज एंजाइम, ठीक है, डीएनए टोपो आइसोमरेज एंजाइम। दूसरा एंजाइम ये आ जाता है। ये क्या काम करता है? अब सच्ची सच्ची बताओ कितने बच्चों को मालूम है ये क्या काम करता है? हम्म, नहीं पता कोई बात नहीं, मैं बताऊंगी। नहीं पता कोई बात नहीं, मैं बताऊंगी, लेकिन मुझे बताओ ये क्या काम करता है, बोलो। अरे बाबा, ये क्या काम करता है? जो श्रृंखला खुली हुई है, जो श्रृंखला खुली हुई है उसको खुले रखने का काम करता है, ठीक है, उसको खुले रखने का काम करता है। मैंने बोला कि ये वाला क्या कर रहा है, डीएनए श्रृंखला को खोलने का काम करता है, और ये क्या कर रहा है कि ये जो श्रृंखला यहाँ खुल गई है ये खुली रहे, ये काम करता है। देखो समझो कैसे करता है, है ना, बताती हूँ। हमारे पास क्या है, एक डीएनए श्रृंखला है, हम्म, लो ये क्या है, एक डीएनए श्रृंखला है, ठीक है। क्या है, five two three dash three two five dash, ठीक है। ये क्या है आपकी डीएनए श्रृंखला, ठीक है ना, ये क्या है आपकी डीएनए श्रृंखला है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, मैंने बोला कि यहाँ पे कौन आएगा, पहला वाला एंजाइम आ जाएगा आपका। हम्म, कौन सा एंजाइम है पहला, हम्म, डीएनए हेलिकेज एंजाइम। कौन आया यहाँ पे, डीएनए हेलिकेज एंजाइम, ये आ गया यहाँ पर, ठीक है। अब ये सिर्फ वही आता है जहां पर इसका काम होता है, जहां इसका काम नहीं होगा ये एंजाइम वहां पर नहीं आएगा, ठीक है। तो इसको आप लिख लो, ये वही आता है या वही आएगा जहां काम होगा इसका। ये इसलिए लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को याद रहे, बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो कि भाई यहाँ पे क्यों है ऐसा। हम्म, यहाँ पे ये आया तो जब ये यहाँ पे आया तो क्या हुआ, ये जो श्रृंखला थी क्या हुई, खुल गई। कैसे खुल गई, ये देखो, ये जो श्रृंखला थी, ठीक है, इसके आने से क्या हुआ कि ये जो श्रृंखला थी खुल गई। कैसे खुल गई, ये देखो, मैंने कहा ये क्या था आपका डीएनए, इस तरीके से ये खुल गई, है ना। ये द्विगुणित, द्विगुणन है, ये five two three dash three two five dash, ठीक है, ये द्विगुणन है। और यहाँ पे ये क्या है, अगुणित है, अगुणन, अगुणन <laughs> है ना। ये मैंने क्या बोला कि ये कैसी है आपकी, हाँ ये कुंडलित है, ऐसे बोल सकते हो ये कुंडलित है, और ये क्या है आपकी विकुंडलित, हाँ हाँ अभी ठीक है, ये कुंडलित है और ये विकुंडलित है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि ये ऐसे खुल गई, ठीक है, ये ऐसे खुल गई। तो ये जो सेकंड वाला एंजाइम होता है हमारा, हम्म, कौन सा एंजाइम आता है सेकंड वाला, तो यहाँ रोल आता है हमारे सेकंड एंजाइम का, ठीक है, जिसका नाम क्या है, डीएनए ट्रोपो आइसोमरेज, ठीक है। तो यहाँ पर ये एंजाइम आता है, ठीक है, यहाँ पर आ गया और क्या करेगा, ये जो श्रृंखला यहाँ खुली हुई है ना, इसको खुला छोड़ देगा। इसको क्या करता है, खुला रखता है, खुला रखता है, ठीक है, जब तक कि प्रतिकृति का काम नहीं होता, जब तक प्रतिकृति का काम नहीं हो जाता, हो जाता, ठीक है, तब तक क्या होगा, ये खुला रहेगा, ठीक, तब तक ये क्या रहेगा, खुला रहेगा, ठीक है ना। तो इतनी चीज समझ में आ गई। हाँ, पहली चीज ये हुई, यहाँ पे दोनों के दोनों एंजाइम्स का हमने अच्छे से क्या सीख लिया, काम सीख लिया कि पहले एंजाइम का काम क्या था कि ये जो एंजाइम है, ठीक है, ये क्या काम कर रहा है कि ये क्या कर रहा है, इसको डीएनए श्रृंखला को खोलने का काम कर रहा है। और दूसरा क्या कर रहा है यहाँ पे, ये जो खुल गई है, ये यहाँ आके जुड़ गया है, तो ये बंधे ना, वापस से द्विकुंडलित ना हो जाए, तो ये क्या करेगा, तब जब तक कि इसकी प्रतिकृति का काम पूरा ना हो जाए, ये यहाँ पर क्या करेगा, लगा रहेगा, ठीक है। चलो इसके बाद क्या आता है, इसके बाद हमारे पास आता है नेक्स्ट एंजाइम, हम्म, तीसरे नंबर का। तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है आरएनए प्राइमर, ठीक है। अब क्या आ गया आपके पास, आरएनए प्राइमर। अब बताओ आरएनए प्राइमर का काम क्या है, हम्म, बताओ जल्दी से। तो भाई यहाँ पे सीधे सीधे क्या होगा, यहाँ पर, यहाँ पे जो भी श्रृंखला है, है ना, यहाँ पर जो भी श्रृंखलाएं हैं, ठीक है, जो भी श्रृंखलाएं हैं, मैंने कहा कि फाइव टू थ्री डैश है ये, हम्म, ये क्या है, फाइव टू थ्री डैश है, ठीक है। अब इसके आगे हमें पता है यहाँ पे ओ एच होता है, ओ एच जुड़ा हुआ होता है, तो यहाँ जो भी श्रृंखलाएं हैं, तो यहाँ पर क्या है, जो भी न्यूक्लियोटाइड जुड़ेगा, ठीक है, थ्री एंड पर ही जुड़ेगा, ठीक है, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर ओ एच ग्रुप होता है, ठीक है ना। तो हमने क्या कहा कि आरएनए प्राइमर जो है क्या है, हाँ, ये जो है हमेशा थ्री डैश पे जुड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे ओ एच ग्रुप होता है, तो ऐसे जुड़ जाएगा, ऐसे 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 जुड़ जाएगा, यहाँ पे इसको जोड़ देगा, ठीक है। दूसरी चीज समझ में आई, इसको बताऊंगी अभी कि कैसे, हम्म, कैसे हुआ, ठीक है, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं, अभी बताया जाएगा आपको बिल्कुल। हम्म, चलो इसके बाद ये हमारे पास क्या आ गया, डीएनए प्राइमर आ गया। अब आता है नेक्स्ट हमारे पास डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम।
डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, ठीक, हमारे पास आ गया डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम आ गया, ठीक है। इसका काम क्या होता है बताओ, सच्ची बताओ कि आप में से कितनों को मालूम है डीएनए पॉलीमरेज का काम क्या होता है? बोलो मैम हमें बतियाने से फुर्सत ही नहीं है, क्या ही बताएंगे हम। हम्म, ऐसा ही है, बोलो बता दो भाई, ऐसी क्या नाराजगी है? हम्म, तो भाई यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज का काम है कि जो नए न्यूक्लियोटाइड्स हैं, है ना, जो नए न्यूक्लियोटाइड्स हैं, जो नए न्यूक्लियोटाइड्स हैं, ठीक है, तो ये जो नए न्यूक्लियोटाइड्स हैं इनको आरएनए प्राइमर में, आरएनए प्राइमर में जोड़ना, ठीक है, इनको आरएनए प्राइमर में जोड़ देना, ठीक है। ये किसका काम है? डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम का काम है कि जो नए न्यूक्लियोटाइड हैं उनको आरएनए प्राइमर में जोड़ देना। लेकिन सवाल आता है कैसे, सवाल आता है कैसे? हम्म, चलो बताते हैं कैसे। तो मैंने कहा कि मेरे पास ये क्या है, ये रहा फाइव डैश थ्री डैश, ठीक है। ये क्या है, एक टेम्पलेट है। इस टेम्पलेट के क्या प्रति समांतर क्या होगी, एक श्रृंखला बन जाएगी, ठीक है। इसके प्रति समांतर एक श्रृंखला बनेगी, ठीक है। तो श्रृंखला बनेगी तो क्या होगा, यहाँ पर एक प्राइमर जुड़ेगा आके और क्या बनाएगा वो, यहाँ पर फाइव डैश बनाएगा, ठीक है। इस तरीके से so on so on so on so on करके, और लास्ट में क्या आएगा, थ्री डैश आएगा, क्योंकि ये प्रति समांतर होते हैं एक दूसरे के उल्टे, कि पाँच है तो तीन और तीन है तो पाँच, ठीक है। तो यहाँ आके ये जो प्राइमर है ये क्या है आपका, प्राइमर है ये, ठीक है। ये क्या है आपका, प्राइमर है, ठीक है। ये ऐसे यहाँ पर आके जुड़ जाएगा, मतलब ये इसका अपोजिट होना चाहिए कि यहाँ थ्री है तो यहाँ क्या आ गया आपका, फाइव आ गया, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे जुड़ा होना चाहिए, ठीक है। नए न्यूक्लियोटाइड्स यहाँ पर आके जुड़ जाएंगे, करेक्ट। इतनी बात सब बच्चे को क्लियर हो गई? हम्म, बताइए सबको क्लियर हो गई? चलो बढ़िया। अब नेक्स्ट कौन सा आता है हमारे पास? नेक्स्ट हमारे पास आता है डीएनए लाइगेज, ठीक है, फिफ्थ नंबर पे डीएनए लाइगेज। ये क्या काम करता है डीएनए लाइगेज? हाँ, जो डीएनए खंड होते हैं, है ना, डीएनए खंडों को जोड़ने का कार्य करता है, ठीक है। चलो इसके बाद एक आखिरी आता है डी एन टी, आखिरी जो छठे नंबर पे है वो है D N T P S. बड़ा अनोखा सा नाम है, सुना है आप लोगों ने इसका नाम डी एन टी पी एस? बताइए, सुना है आप लोगों ने? हम्म, बताइए बताइए किस किस ने सुना है इसको, मुझे बताओ, बोलो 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 बोलो, किस किस ने सुना है इसको? हम्म हम्म तो इसका काम क्या है? हम्म ये क्या करता है? इस, ये है भाई आपका डी ऑक्सी नाइट्रो ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। ये क्या करता है? नए न्यूक्लियोटाइड को बनाने का काम, बनाने का काम करता है, ठीक है। या फिर इन शॉर्ट हम बोल सकते हैं कि इससे क्या होता है, इससे नए न्यूक्लियोटाइड बनते हैं, नए न्यूक्लियोटाइड बनते हैं, ठीक है। इन शॉर्ट हम ऐसे भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो एंजाइम हैं भाई साहब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सारे के सारे छः के छः जो आपको बाय हार्ट याद होने चाहिए। करेक्ट, बिल्कुल बोलो, बिल्कुल करेक्ट है ना। हम्म चलो आगे बढ़ जाएं। हाँ बोलो भाई बोलो, आगे बढ़ जाएं हम लोग। हम्म क्या बात करेंगे आगे आके हम लोग, अब बताओ, बोलो भाई। चलो अब आता है डीएनए प्रतिकृति क्रिया विधि में समारंभन बिंदु, यानी कि समारंभन <laughs> बिंदु समझते हैं क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, समारंभन बिंदु में क्या होता है, डीएनए में उपस्थित वह बिंदु जहां से डीएनए प्रतिकृति प्रारंभ होती है, ठीक है, वो क्या कहलाता है? हाँ वो कहलाता है क्या? समारंभन बिंदु। ठीक है, इतनी बात पहली चीज कितने बच्चों को समझ में आ गई कि भाई डीएनए में उपस्थित वो बिंदु जहां से डीएनए प्रतिकृति प्रारंभ होती है वो क्या कहला रहा है? समारंभन बिंदु कहला रहा है, पहली चीज। ठीक है, अब समारंभ से पहले क्या होता है? हम्म, अब समारंभन से पहले डीएनए कुछ विशिष्ट प्रोटीन व डीएनए हेलिकेज एंजाइम सहायता करते हैं। अरे यार क्या लिख रही हूँ, सॉरी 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 सॉरी, यहाँ गलत हो गया, ये नहीं लिखना था। पहले डीएनए क्या करता है? विकुंडलित होता है, उसके बाद होता है ये सारी चीजें। विकुंडलित होकर दोनों श्रृंखलाएं खुलती हैं। ठीक है, बताऊंगी अभी कैसे, टेंशन मत लो। ठीक है, दोनों श्रृंखलाएं क्या है? खुल गई। ठीक है ना, इसके बाद क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है, दोनों श्रृंखलाएं खुल जाती हैं। फिर क्या होता है, फिर हमारा जो डीएनए होता है, ठीक है, हमारा जो डीएनए है, हमारा जो डीएनए है वो क्या है? विकुंडलन। ठीक है, विकुंडलन, विकुंडलन के लिए कुछ विशिष्ट प्रोटीन, विशिष्ट प्रोटीन व DNA helicase enzyme, DNA helicase enzyme सहायता करते हैं।
ठीक है ना। कैसे करते हैं देखो अभी समझाती हूँ इसको, है ना, समझो इसको। मैं कहती हूँ मेरे पास क्या है, डीएनए है, ठीक है, ये रहा हमारे पास डीएनए। हम्म, ऐसे ही होता है डीएनए, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है, इस डीएनए में क्या हो रहा है, हम्म, यहाँ पर आपका डीएनए हेलिकेज एंजाइम है, ठीक है, डीएनए हेलिकेज एंजाइम और डीएनए ट्रोपो दोनों आते हैं, ठीक है। यहाँ पहले क्या आया आपका, डीएनए हेलिकेज आया, ठीक है, पहले ये आएगा, ये है ना, ये क्या आएगा, पहले ये काम करेगा, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को, पहले ये आएगा, फिर क्या आएगा, फिर सेकंड नंबर पे कौन आया हमारे पास, डीएनए ट्रोपो आइसोमरेज, फिर दूसरे नंबर पे ये आता है, ठीक है। पहले ये अपना काम करेगा, फिर ये अपना काम करेगा, ठीक है। अब क्या हुआ, यहाँ पर ये जब आए तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो पहले काम किया है, ठीक है, किसने, पहले डीएनए हेलिकेज ने काम किया है, तो यहाँ पर डीएनए हेलिकेज की वजह से जो श्रृंखला है खुल जाएगी, है ना, खुल गई, ठीक। तो उसको खोल के दिखाते हैं श्रृंखला कैसे खुल गई है। ये रही आपकी, है ना, फाइव डैश टू थ्री डैश और थ्री टू फाइव डैश, ठीक है। ये क्या है, हमारा पहला स्टेप है, ठीक है, ये क्या है, हमारा पहला स्टेप है। लो, ठीक है, ये वाली कौन सी संरचना है आपकी, कुंडलित, ठीक है, और जो ये वाली संरचना है वो क्या है, विकुंडलित, ठीक है, दोनों चीजें ये खुल गई, देखो इस तरीके से। पहला स्टेप सबको समझ में आया? हम्म, बोलो, सबको समझ में आ गया ना पहला स्टेप? चलो बहुत बढ़िया, दूसरे स्टेप की ओर बढ़ते हैं। अभी तक हम क्या देख रहे थे, हम्म, अभी तक हमने क्या क्या बात कर ली थी कि हमने बोला था कि डीएनए से क्या होता है, डीएनए से आरएनए बनता है, ठीक है, और आरएनए से क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस होता है। क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रोटीन संश्लेषण बोलते हैं। सिंथेसिस का मतलब संश्लेषण, ठीक है। चलो ठीक है, ये अभी तक हमने यही बात करी थी। फिर हमने क्या बोला था, ये जो डीएनए है कैसा है, डबल हेलिक है, डबल हेलिक, ठीक है, ये डीएनए कैसा है, डबल हेलिकल है। फिर डीएनए से जो आरएनए बनने की क्रिया है वो क्या है, अनु, क्या है, अनुलेखन, ठीक है, अनुलेखन, जिसको हम क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, ठीक है, इसको हमने क्या बोला? ट्रांसक्रिप्शन बोला। वहीं जब आरएनए से प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस हो रही है तो इसको हमने क्या बोला? हाँ, अनुवादन, ठीक है, यानी कि ट्रांसलेशन। ठीक है, यही पढ़ा अभी हमने, है ना, यही पढ़ा था हमने। अब अगर मैं यहाँ पर इस आरएनए की बात करती हूँ कि आरएनए क्या है, तो आरएनए क्या होता है? राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है ये, है ना, राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। ठीक है, यही देखा हमने। फिर जब मैं इसके पॉली, जब मैं इसके पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स की बात करती हूँ, पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स की बात करती हूँ, तो इसके पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स में कौन आ जाता है? हाँ, कौन आ रहा है इसके पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स में? तो यहाँ पर हमारे पास आ जाती है राइबोज शुगर, है ना, पेंटोज, पहले तो पेंटोज लिख लेते हैं, पेंटोज शुगर प्लस हमारे पास क्या आ रहा है यहाँ पर? हाँ, नाइट्रोजन बेसिस, ठीक है, नाइट्रोजन बेसिस प्लस हमारे पास क्या आता है? फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है, ये होता है। अब जब यहाँ पर मैं बात करती हूँ नाइट्रोजन बेसिस की, तो नाइट्रोजन बेसिस में हमारे पास यहाँ पे क्या आ रहे हैं? एडेनिन, ग्वानिन, थायमिन और यूरेसिल, ये चार यहाँ पर नाइट्रोजन बेसिस आ रहे हैं। ठीक है, ये हमने अभी अभी देखा है, अभी अभी क्या, ये तो हम लोग जानते हैं कि एक्चुअली में होता यही है। ठीक है, प्रोसेस ही यही चलती है, है ना। तो ये हम लोगों को बहुत अच्छे से सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। हम्म, चलो अब बात करते हैं आरएनए संसार की। तो भाई ये प्रकृति में एक लंबे अशाखित राइबोन्यूक्लियोटाइड्स अणुओं की बनी एक एकल श्रृंखला के रूप में मिलते हैं। ये तीन अणुओं से बनता है, एक फॉस्फेट समूह होता है, एक पेंटोज शर्करा होती है और नाइट्रोजन क्षार होते हैं। यहाँ पर आरएनए में एडेनिन व ग्वानिन प्यूरीन क्षारक होते हैं तथा साइटोसिन और यूरेसिल क्या होते हैं? पिरिमिडीन होते हैं। ठीक है ना। ये आरएनए अधिकतर केंद्रिका व कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। ठीक है, बहुत सिंपल सी चीज है, बहुत ही सिंपल सी चीज है जो आरएनए के बारे में हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, आ रहे हैं ना बचपन से पढ़ते हुए, है ना, कुछ गलत तो नहीं है, बोलो, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं, समझते हैं आरएनए संसार के बारे में। तो भाई जब मैं आरएनए की बात कर रही हूँ, है ना, तो आरएनए क्या है हमारा? राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, ये है। ये क्या है? पहला आनुवंशिक पदार्थ था। ये क्या था? पहला अनुवंशिक पदार्थ था। ठीक है, पहली चीज तो ये आ गई। फिर क्या बात करने हैं, हम्म? फिर हम कहते हैं ये जो आरएनए है, ठीक है, ये क्या है, सभी सजीव कोशिकाओं, सजीव कोशिकाओं जिसमें कौन आते हैं, प्रो, अरे भाई प्रो कैरियोटिक और यूकैरियोटिक में पाया जाता है। ठीक है, में पाया जाता है। ठीक है ना, कि मैंने कहा कि ये पहला आनुवंशिक पदार्थ था, ये सभी इस सजीव कोशिकाएं, चाहे वो प्रोकैरियोटिक है या यूकैरियोटिक है, दोनों में पाया जा रहा है। ठीक है, केवल डीएनए जो है, केवल डीएनए विषाणुओं, विषाणु क्या होते हैं, वायरस, हम्म, वायरसेस में इसका अभाव यानी कि कमी होती है। ठीक है, दूसरी चीज ये आ गई, क्लियर बिल्कुल यहाँ पर। अब तीसरा पॉइंट क्या आ जाता है कि आरएनए में, तीसरा पॉइंट क्या लिखेंगे हम यहाँ पर कि आरएनए कोशिका, आरएनए कोशिका द्रव्य केंद्रक तथा केंद्रिका में पाए जाते हैं। ठीक है, जो मैंने अभी पहले उसमें भी बताया था स्लाइड में आपको कि भाई ये आरएनए जो है कोशिका द्रव्य, केंद्रक तथा केंद्रिका में पाए जाते हैं, है ना। अब यहाँ पर और क्या चीज़ आ जाती है, हाँ आरएनए संसार में यहाँ पर एक और चीज़ आ जाती है भाई, क्या आ जाती है कि आरएनए जो है, आरएनए विषाणुओं, आरएनए विषाणुओं में आनुवंशिक अनुवंशिक पदार्थ के रूप में होता है, ठीक है, होता है। बाकी सभी कोशिकाओं में, है ना, बाकी सभी कोशिकाओं में क्या करता है? प्रोटीन संश्लेषित करता है, ठीक है। दो चीजें, जो दो चीजें यहाँ पर क्लियर हुई आपको? हाँ बताओ मेरे को, ये दोनों चीजें आपको क्लियर हुई कि नहीं हुई? बोलो कि आरएनए विषाणु में अनुवंशिक पदार्थ के रूप में होता है, बाकी सभी कोशिकाओं में प्रोटीन संश्लेषित करता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट इसके बाद क्या आ जाएगा कि भाई आरएनए में क्या है, अनेक न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, ठीक है। आरएनए में क्या है, अनेक न्यूक्लियोटाइड्स। आरएनए में अनेक न्यूक्लियोटाइड्स एक रेखिक क्रम में पाँच से तीन डैश सिरे की ओर, सिरे की ओर क्या होता है, फॉस्फोडाइस्टर बंधों द्वारा, बंधों द्वारा जुड़े होते हैं, ठीक है। क्लियर आपको ये सब? हम्म, कि भाई आरएनए में अनेक न्यूक्लियोटाइड्स एक रेखिक क्रम में, यानी कि पाँच से तीन डैश या फाइव टू थ्री एंड सिरे की ओर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। जितने भी न्यूक्लियोटाइड्स हैं उनके बारे में बात चल रही है, ठीक है। इसके बाद क्या है कि जो आरएनए है ना, इसके न्यूक्लियोटाइड्स में क्या होता है, राइबोज शर्करा होती है, ठीक है। इसके जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं उनमें क्या है, आरएनए के न्यूक्लियोटाइड्स में क्या होती है, राइबोज शुगर होती है, ठीक है, दूसरी चीज आ गई आपके पास ये, ठीक है, राइबोज शुगर होती है। चलो अब यहाँ पे आपको पेज जोड़ना पड़ेगा, एक पेज जोड़ना काफी रहेगा। हम्म, यहाँ पे एक पेज काफी रहेगा, ठीक है, यहाँ पे पेज जोड़ लेते हैं। चलो फिर ओके, आ जाओ फिर नेक्स्ट लाइन पे आ जाओ। ठीक है, तो मैंने क्या कहा कि आरएनए के न्यूक्लियोटाइड्स में नाइट्रोजन बेस भी होते हैं। जो आरएनए के न्यूक्लियोटाइड्स जो होते हैं इनमें क्या होते हैं, नाइट्रोजन बेस बोल दो या नाइट्रोजन क्षार, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, नाइट्रोजन बेस बोला। ठीक है, नाइट्रोजन बेस भी होते हैं। कौन कौन से होते हैं बताइए? हाँ बताओ भाई कौन कौन से होते हैं? बोलेंगे मैम ये चैप्टर तो बहुत बोरिंग है, मज़ा ही नहीं आ रहा है। लेकिन भाई पढ़ना तो है ये चैप्टर, है ना, थोड़ा सा बोरिंग है, लेकिन जब चीज़ें समझ में आने लग जाती है ना तो बहुत मज़ा आता है। ठीक है, तो चीज़ों को क्या है भाई, मज़ेदार बनाना सीखो। हम्म हम्म बताओ जल्दी से, बताओ क्या होता है। आरएनए के जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं इनमें नाइट्रोजन क्षार होते हैं, है ना, कौन से होते हैं बोलो भाई, ऐसे काम नहीं चलेगा ना बिना बोले। जिनको पता है, जिनका जवाब आ रहा है वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, पर जिनका जवाब नहीं आ रहा है बच्चा मेरा, तो जवाब तो आपको देना ही पड़ेगा। हम्म देना पड़ेगा ना। दो फटाफट जवाब दो भाई, क्या है, क्या मामला है? ये मत कहना मैम मामला गड़बड़ है, मत कहना बिल्कुल भी, ठीक है। चलो फिर मैं बता देती हूँ। हम्म, वैसे मुझे पता है बहुत समझदार लोग हो आप, सबको मालूम है कौन से होते हैं। तो यहाँ पर आपके क्या होता है, एडेनिन होता है, है ना, एडेनिन जिसको हम ए से लिखते हैं, ठीक, एडेनिन हो गया। फिर ग्वानिन हो गया जिसको हम जी से लिखते हैं। फिर क्या हो गया आपका, साइटोसिन हो गया, साइटोसिन जिसको आप सी से लिखोगे। और लास्ट में आपके पास क्या आता है, यूरेसिल, और यूरेसिल, ठीक है, जिसको आप किससे लिखते हो, यू से लिखते हो, ये होते हैं, ठीक है। ये बताओ, ये चीज क्लियर आपको है ना, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। अब यहाँ क्या होता है, आरएनए अणु जो होता है ना, जो आरएनए अणु होता है वो डीएनए की अपेक्षा कैसा होता है, हम्म बताओ। जो आरएनए अणु है वो डीएनए की अपेक्षा कैसा है? हम्म, डीएनए की अपेक्षा कैसा है? हम्म, बताओ भाई, छोटा होता है, ठीक है। और इसीलिए इसका जो भार होता है, और इसलिए इसका भार, ठीक है, या बोलो अणुभार, अणुभार क्या है? डीएनए से कम है। अरे भाई, डीएनए से कम है, ठीक है। बताओ ये समझ में आया? अब इन चीज़ों में तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखो कितने इजी और सिंपल लैंग्वेज में आपको यहाँ पर लिख के समझाया है, है ना। अब मत बोलना कि मैडम जी समझ में नहीं आ रहा है, वरना फिर क्या है, फिर पिटोगे, फिर मार खाओगे, ठीक है। अब लास्ट में क्या आ जाता है हमारे पास भाई कि आरएनए कई जैविक रासायनिक क्रियाओं में क्या होता है, हम्म, उत्प्रेरक का काम करता है, यानी कि किसी चीज को क्या करना, पुश करने वाला काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि आरएनए क्या करता है, आरएनए कई जैव रासायनिक क्रियाओं में उत्प्रेरक का कार्य करता है, ठीक है, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ से आप लोगों को समझने में कोई भी दिक्कत होनी चाहिए, यहाँ पे जो भी आपको समझाया जा रहा है, ठीक है, ये भी हो चाहे, चाहे ये भी हो या ये भी हो, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत अच्छे से यहाँ पे लिख के आपको समझाया है, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है इसको समझाने की मैंने आपको। चलो अब बात करते हैं आरएनए के प्रकार के बारे में कि भाई आरएनए के प्रकार कितने हैं। तो आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो मुझे बता सकते हो सच्ची सच्ची कि आरएनए के प्रकार क्या होते हैं? तो भाई आरएनए तीन प्रकार का होता है, बहुत सिंपल सा है, बहुत सिंपल सा है, तीन प्रकार का है आरएनए, ठीक है। पहला आपका आ जाता है एम आरएनए, ठीक, दूसरा आ जाता है आपका आर आरएनए और तीसरा आ जाता है टी आरएनए। ये तीन तरीके के आरएनए हमको गिफ्ट में मिलते हैं, ठीक है। हम किसी के बर्थडे पार्टी में गए थे और ये तीनों तरीके के आरएनए जो थे हमको गिफ्ट में मिल गए। ऐसा था हमारे साथ? बताओ ऐसा हुआ था क्या? हम्म, नहीं हुआ था ना? क्या हुआ था बोलो?
चलो भाई बता देते हैं कि तीन तरीके के आरएनए हैं, ठीक है। और यहाँ पे जानने वाली बात यह है कि कौन कौन से हैं, तो वो जान लो, एमआरएनए, आरआरएनए और टीआरएनए। एमआरएनए को हम क्या बोलते हैं? मैसेंजर आरएनए, है ना। सो क्या बोला हमने? मैसेंजर आरएनए, ठीक है। क्या हुआ ये? मैसेंजर आरएनए, ठीक है। R N N A, R, R R N A क्या होता है? राइबोसोमल आरएनए, ठीक है, ये होता है। और टी से क्या होता है आपका? हम्म, ट्रांस, ट्रांसफर, क्या हो गया भाई? ट्रांसफर आरएनए, ठीक है, ट्रांसफर आरएनए, करेक्ट, बिल्कुल। हम्म, ये आ जाता है हमारे पास। फिर ये जो मैसेंजर होता है इसको हम क्या बोलते हैं? संदेश वाहक भी बोलते हैं, संदेश वाहक, ठीक है। इसको हमने क्या बोला? संदेशवाहक बोला, ठीक है, संदेशवाहक आरएनए, ठीक है। लेकिन जब हम इसकी बात करते हैं तो राइबोसोमल ही कहलाता है। फिर जब हम ट्रांसफर आरएनए की बात करते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं? स्थानांतरण आरएनए, ठीक है। क्लियर हो गई इतनी बात? हम्म, बताओ अभी समझ में आ गया है। अब यहाँ पे ध्यान ये देना कि जो आरएनए बनता है ना वो कहाँ बनता है हमेशा? मैंने बताया था कि डीएनए में क्या होते हैं, दो स्ट्रैंड होते हैं, ठीक है। एक क्या है टेम्पलेट होता है, एक क्या है पूरक होता है। दो स्ट्रैंड बनते हैं डीएनए में जब वो ब्रेक होता है तो हम्म, आरएनए बनता है। तो ये जो आरएनए है ना, ये आरएनए कहाँ बनेगा? ये आपके टेम्पलेट स्ट्रैंड पर बनेगा। ध्यान रखना इसको, भूलना बिल्कुल भी नहीं है। कहाँ बनेगा ये? टेम्पलेट स्ट्रैंड के ऊपर बनेगा, है ना। आया समझ में? हम्म, कोई डाउट तो नहीं है ना यहाँ पर? फिर यहाँ पे क्या होगा, हाँ, ये जो एमआरएनए होता है ना, ये क्या करता है, नेक्स्ट पेज पे बताती हूँ। हम्म, चलो इसी पे लिख देते हैं। ये जो एमआरएनए होता है, एमआरएनए, ये क्या करता है, ये डिसाइड करता है, ठीक है। ये क्या करता है, डिसाइड करता है कि कौन सा अमीनो एसिड ऐड होगा, कौन सा अमीनो एसिड जुड़ेगा, ठीक है। ये एमआरएनए का काम होता है कि कौन सा अमीनो एसिड जुड़ेगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे अगर कह दूं कि हमारे पास क्या है, हम्म, ये क्या है हमारा डी, ये एक हमारे पास क्या है, ये रहा हमारा टेम्पलेट रज्जू, ठीक है।
क्या है टेम्पलेट रज्जू है ये हमारे पास, ठीक है। क्या है ये, फाइव टू थ्री डैश, ठीक है। इसके ऊपर ये क्या है, ए है, टी है, जी है, ए है, जी है, X Y dash so on so on so on. अब यहाँ पे क्या है, ये हमको मालूम है कैसे फाइव टू थ्री डैश के क्रम में होता है, है ना, फाइव टू थ्री डैश के क्रम में होता है। अब इसके ऊपर जो यहाँ पूरक बनेगा, इसका क्या बनेगा, थ्री टू फाइव डैश बनेगा, है ना, ऐसे बनेगा इसके ऊपर, ठीक। तो यहाँ पर ए के सामने क्या आ जाता है भाई, यू आ जाएगा, टी के सामने क्या आ गया, ए आ गया, ठीक है, सी आ गया, फिर, फिर क्या आ गया, यू आ गया, सी आ गया, मतलब इस तरीके से so on so on so on ये क्या है, चलता रहेगा। हम्म, तो मैंने क्या बोला कि ये जो है, ये वाला क्या है हमारा टेम्पलेट स्ट्रैंड है ना, ठीक है। तो ये क्या बनाएगा, ये आरएनए बनेगा, ये क्या बनेगा आपका, आरएनए बनेगा, ठीक है। ये क्या बनेगा, जो टेम्पलेट जो रज्जू है ये क्या बनेगा, आरएनए बनेगा। ये इस तरीके से देखो हमारे तीन तरीके के आरएनए होते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, आरएनए है, ये संदेशवाहक है ना, यानी कि आरआरएनए, राइबोसोम आरएनए है ना, राइबोसोम आरएनए और स्थानांतरित आरएनए यानी कि जिसको हम टीआरएनए भी कहते हैं, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर ये पाया जाता है। इतनी बात समझ में आई? हम्म, चलो इसके आगे ना हम एक पेज जोड़ लेते हैं, है ना। तो मैं पेज कहाँ पे जोड़ूं, यहाँ जोड़ती हूँ। बोलो कि मैम आपके तो पेज ही कम पड़ जाते हैं हमेशा। हाँ, क्योंकि मैं बहुत लिखती हूँ इसलिए, <laughs> ठीक है ना। हम्म, तो मैंने क्या बोला, यहाँ पे हमारे पास क्या था, एम आर एन ए था, ठीक है, यहाँ पे आर आर एन ए, ठीक, और यहाँ पे टी आर एन ए, ठीक है ना, ये है। हम्म, चलो बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे जब हमने एम आर एन ए के बारे में तो बहुत कुछ पढ़ लिया ना, इसके बारे में बहुत कुछ पढ़ लिया, पर जब मैं आर आर एन ए की बात करती हूँ तो यहाँ क्या होता है, ये, ये साइट प्रोवाइड करता है, है ना, ये क्या करता है, साइट प्रोवाइड करता है ये, ठीक है, ये साइट प्रोवाइड करने का काम करता है। और जब लास्ट में मैं टी आर एन ए की बात करती हूँ तो ये क्या करता है, ये जो अमीनो एसिड होते हैं, है ना, ये अमीनो एसिड को लाएगा, प्लस क्या करेगा उसको फिर जोड़ेगा, ठीक है, अमीनो एसिड लाएगा और फिर क्या करेगा, उसको जोड़ेगा। तो ये बाकायदा इन सबका थोड़ा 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 कार्यक्रम इस प्रकार चलता रहता है, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई? हम्म, बोलो, आई समझ में?
बहुत ही बढ़िया। अब देखो, अगर मैं अब एमआरएनए की बात करती हूँ तो ये क्या है? ये कोशिका के अंदर डीएनए की संरचनात्मक जीन अनुलेखन से डीएनए के एक वलय के पूरक प्रतिलिपि के रूप में होता है। ये डीएनए में क्या है? कूटित सूचनाओं को निहित रखता है। वह कोशिका द्रव्य में ले जाकर अंत में राइबोसोम्स में संलग्न हो जाता है। ये कोशिका के कुल आरएनए का तीन से पाँच परसेंट भाग होता है। एमआरएनए के फाइव डैश से लेकर ये क्या होता है? मिथाइलेटेड गुआनिसिन तथा थ्री से थ्री डैश छोर पर समापन कोडॉन यानी कि जी ए ए, जी ए सी व यू जी ए होता है। ठीक है, देखो अब यहाँ पे समझो आरएनए के प्रकार, ठीक है, जो अभी तक हमने देखे थे। तो आरएनए के प्रकार के बारे में बात करती हूँ तो कोशिका में मुख्यतः तीन प्रकार के आरएनए होते हैं। ठीक है, तो कोशिका में मुख्यतः क्या होते हैं? तीन प्रकार के आरएनए होते हैं। ठीक है, दूसरा क्या आ जाता है हमारे पास? हम्म, दूसरी चीज हमारे पास आती है जिसका संश्लेषण, जिसका संश्लेषण केंद्रक में होता है, होता है। ठीक है, और तीसरी चीज क्या आती है? कोशिका द्रव्य में। तीसरी चीज क्या है? कोशिका द्रव्य में आकर ये प्रोटीन संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, तो तीन चीजें यहाँ पर ये आ जाती हैं कि भाई कोशिका में मुख्यतः तीन प्रकार के आरएनए होते हैं जो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। हाँ, एमआरएनए, आरएनए और टीआरएनए, तीन पाए जाते हैं यहाँ पर। ठीक है, मुझे नहीं लगता इसकी तीनों को समझने में आपको कोई दिक्कत हुई होगी, बहुत आसानी से लिखा है, देखो समझना बिल्कुल इसको, है ना, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना कि मैम जी ये क्या है, ठीक है ना। चलो अब हम एमआरएनए की बात करते हैं। कहाँ है हमारा एमआरएनए? हम्म?
M R N A, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, मैसेंजर आर एन ए। क्या ये मैसेंजर आर एन ए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इसके स्ट्रक्चर की बात करती हूँ, इसकी संरचना की बात करती हूँ, ठीक है, तो इसकी संरचना में क्या है, इसकी संरचना में जो पहला सिरा है, है ना, जो पहला सिरा है, डायग्राम बनाएंगे हम, टेंशन मत लो, ठीक है। जो पहला सिरा है उसको हम क्या कहते हैं, जी कैप कहते हैं, ठीक है, जी कैप कहते हैं, ठीक है। जो पहला सिरा है इसका उसको हमने क्या बोला, जी कैप बोला, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, इस जी कैप में क्या होता है, इसमें क्या होता है, ग्वानोसिन, ठीक है, ग्वानोसिन जुड़ा होता है। कहाँ से जुड़ा हुआ होता है ये, फाइव डैश से, ठीक है, कहाँ जुड़ा है, फाइव डैश। ये तो पहला आ गया। हम्म, दूसरे की जब मैं बात करती हूँ तो दूसरे में क्या आ जाता है हमारे पास, दूसरे नंबर पे हमारे पास non coding, non coding region आ जाता है, ठीक है। ये हमारा क्या आ गया, नॉन कोडिंग रीजन आ गया दूसरे में। पहले सिरे पर तो जी कैप था, जी कैप के बाद क्या है, नॉन कोडिंग रीजन आया। ये क्या है, ये क्रम होगा, ठीक है, क्रम होगा। यहाँ पर किसी भी अमीनो एसिड को कोडित नहीं कर रहे होंगे, ठीक है, यहाँ पर कोई भी अमीनो एसिड कोडित नहीं होगा। तो दूसरे में ये आ गया हमारे पास। तीसरे में क्या आ जाता है हमारे पास, हम्म, तो तीसरे नंबर पे हमारे पास क्या आ गया, तीसरे नंबर पे हमारे पास आ गया भाई कोडिंग रीजन, ठीक है। तीसरे नंबर पे क्या आ गया हमारे पास, कोडिंग रीजन आ गया। यहाँ पे क्या होता है, हाँ, इसको हम एक्सॉन साइट भी बोल सकते हैं, है ना, इसको हम एक्सॉन साइट भी बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ क्या होता है, जो अमीनो एसिड होते हैं या फिर अमीनो अम्ल होते हैं, ठीक है, जो अमीनो एसिड हैं इनको क्या करते हैं, कोडित करते हैं, ठीक है, इनको क्या कर रहे हैं हम, कोडित करते हैं। ठीक है, देखो कैसे समझ में, इसको समझो कैसे करते हैं कि मैंने क्या बोला, ये क्या है आपका एक आर है। ठीक है, तो ये आपका क्या रहा, ये five dash to three dash ये रहा। ठीक है, तो सबसे पहले वाला फाइव डैश वाला जो सिरा होता है, ये वाला जो सिरा है आपका, ये क्या है, हाँ आपका जी कैप। ठीक है, ये वाला जो सिरा है वो क्या कहलाएगा, जी कैप कहलाएगा। फिर इसके बाद एक और इससे जुड़ा हुआ सिरा होता है। ठीक है, ऐसे करके ये जुड़ा हुआ सिरा होता है, ये क्या होता है आपका, नॉन नॉन कोडिंग रीजन। यार क्या हो गया इस पेन में, समझ में नहीं आ रहा है। ये क्या है आपका, नॉन कोडिंग रीजन हो गया। अब इसी के पास जो बचा हुआ बड़ा वाला भाग होता है ना, इसी के पास जो बचा हुआ ये बड़ा वाला भाग हो गया, ये क्या कहलाएगा आपका, कोडिंग रीजन, कोडिंग रीजन। ठीक है, समझ में आया क्या होता है, इस तरीके से ये काम करता है। हम्म, बताओ, ठीक है ना, चलो बहुत बढ़िया। अब जो कोडिंग रीजन में क्या होता है, दो पार्ट होते हैं। ये जो हमारा कोडिंग रीजन है इसके दो पार्ट हैं, है ना, इसके दो पार्ट हैं। कौन से हैं, चलो दो पार्ट देख लेते हैं कौन से हैं। हम्म, तो पहला पार्ट क्या है इसका, प्रारंभन, प्रारंभन, प्रारंभन सिरा। ठीक है, या फिर क्या बोलते हैं इसको, प्रारंभन। दूसरा क्या बोला हमने, प्रारंभन, क्या बोला हमने, कोडॉन। ठीक, ये हो गया पहला। दूसरा क्या होता है हमारा, दूसरा हमारा आता है समापन, समापन सिरा, या क्या बोलेंगे हम, समापन कोडॉन। ठीक है, तो प्रारंभन का मतलब क्या हुआ, जहां से प्रारंभ हो रहा है। समापन का मतलब क्या हुआ, जहां समाप्त हो रहा है। तो प्रारंभन, प्रारंभन में हमारे पास कौन आ रहे हैं, हम्म, प्रारंभन में हमारे पास आ रहे हैं ए, ए यू जी, ए यू जी, और कौन है हमारे पास, जी यू जी। ये क्या है, प्रारंभन में आ रहे हैं। समापन में कौन आ रहे हैं हमारे पास, समापन में कौन है, आ, यू यू ए ए, ठीक है, यू ए ए, फिर कौन है, यू ए जी, और फिर क्या है, यू जी ए, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास ये इस तरीके से आ जाते हैं। हम्म, चलो अब मुझे लगता है यहाँ फिर से हम एक पेज जोड़ेंगे। बोलोगे मैडम जी आपके पास हमेशा पेजों की कमी बढ़ हो जाती है ना? हाँ भाई ये बात तो सच्ची बात है, पेजों की कमी हो जाती है मेरे पास। चलो हम्म, यहाँ पर हम बनाते हैं, हमने अच्छा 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 एक और चीज़, यहाँ पर हमने तीन ही चीज़ सीखी ना, चौथी चीज़ तो मैं भूल ही गई। चौथी चीज़ यहाँ क्या होती है, चौथा हमारे पास क्या आ जाता है यहाँ पर, अच्छा वो याद आ गया, चौथा हमारे पास यहाँ पर क्या आता है, पॉली, पॉली ए टेल, ठीक है। ये जो पॉली ए टेल है, ठीक है, अरे भाई ये जो पॉली ए टेल है ये क्या है, लास्ट वाला भाग है ये, ठीक है, आखिरी का, ठीक है, क्या है ये, आखिरी भाग। हम्म, चलो अब समझाते हैं इसको। अब बनाते हैं हम प्रॉपर डायग्राम एक एमआरएनए का स्ट्रक्चर। चलो कैसे होगा, हमने फाइव डैश से स्टार्ट किया इसको, ये क्या है आपका फाइव डैश, ठीक है। <clears throat> इसको स्टार्ट किया तो फाइव डैश से हमने ऐसे स्टार्ट किया, ठीक है, यहाँ से ऐसे जाएगा ये। हम्म, अब यहाँ पे जो फाइव डैश वाला पोर्शन है पहला वाला, ये जो शुरुआत का है, हमने क्या कहा, ये क्या होता है, जी कैप होता है, ठीक है। तो पहला क्या हमारा आ गया, पहला आ गया जी कैप। अब जी कैप के पास क्या है, नॉन कोडिंग वाला रीजन स्टार्ट हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। ये क्या है आपका जो सेकंड पार्ट है, सेकंड वाला, ये क्या है, नॉन कोडिंग रीजन, ठीक है। ये क्या आ गया आपका, नॉन कोडिंग रीजन आ गया। हम्म, चलो मान लेते हैं नॉन कोडिंग रीजन आ गया। इसके बाद यहाँ पर एक इस तरीके से संरचना फिर से बाहर निकलती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है भाई, मैंने क्या था, एक प्रारंभन आ जाती है और एक समापन वाली क्रिया आ जाती है। तो जो प्रारंभन वाली क्रिया है वो यहाँ आ रही है, ठीक है, इस तरीके से यहाँ प्रारंभ हो रहा है, तो ये क्या कहलाएगा आपका, हाँ यहाँ पे स्टार्ट हो रही है ना, ठीक है। तो ये क्या आपकी प्रारंभन प्रारंभन क्षेत्र, ठीक है। इसमें कौन होते हैं प्रारंभन क्षेत्र में आपके? हाँ, ए यू जी, अरे यार ए यू जी, और दूसरा क्या आ गया आपका? जी यू जी, जी यू जी, ठीक है, दो आ जाते हैं। फिर हमने क्या बोला कि हमारे पास क्या आती है, हम्म, समापन वाली आ जाती है एक, है ना, फिर एक समापन आ जाती है। तो समापन कैसी आ गई, यहाँ क्या हो गया आपका, समापन हो गई। ये क्या है आपका समापन, हम्म, यानी कि यहाँ क्या हो रहा है, एंड हो रहा है। समापन क्षेत्र में कौन मौजूद होते हैं, हाँ, यू ए ए, हम्म, यू ए जी, ठीक है, और तीसरा क्या है आपका, यू जी ए, ठीक है, यू जी ए, तीन इस तरीके से यहाँ पर आ जाती हैं। इतनी चीज सबको क्लियर है, है ना। देखो पहला वाला पोर्शन जी कैप है, दूसरा क्या है आपका नॉन कोडिंग रीजन है, और तीसरा यहाँ पर हमने क्या बोला कि दो क्षेत्र आ जाते हैं, ठीक है, कौन से, कि ये वाला रीजन कौन सा है हमारा, कोडिंग रीजन कहलाएगा। ये क्या है हमारा तीसरा, कोडिंग रीजन, ठीक है, ये क्या हमारा कोडिंग रीजन। अब कोडिंग रीजन के दो पार्ट थे, हमने बोला था, एक प्रारंभन और एक समापन, ऐसा ही बोला था, एक प्रारंभन और एक समापन, तो वो इस तरीके से आ गए हैं, ठीक है, चलो ठीक है। अब यहाँ पर हमने चौथा पार्ट भी बोला था, कौन सा था वो चौथा पार्ट, हाँ कौन सा था, ए टेल, एक पूंछ, याद आया कुछ है, चौथा पार्ट। तो यहाँ पर, यहाँ पे क्या होगा, हम्म, इस तरीके से क्या होगी, टेल आ जाएगी, ऐसे करके, ऐसे करके, ठीक है। ये क्या हो गई, इसकी टेल हो गई, यानी कि इसको हमने क्या नाम दिया, इसको हमने नाम दिया क्या, पॉली ए टेल, ठीक है। ये हो गया आपका चौथा पार्ट। बताओ, ये है हमारा एम आर एन ए का स्ट्रक्चर। समझने में कोई दिक्कत हुई? कितना इजी है, हम्म, है ना। हमने अब तक क्या पढ़ा है सर, यहाँ फाइव डैश है ना, यहाँ क्या है आपका थ्री डैश, और हमने कौन सी संरचना देखी अब तक, ऐसी वाली कि फाइव डैश ये रहा और ये थ्री डैश ये रहा। तो जब इसको ओपन करेंगे तो ये हमको कुछ ऐसी नजर आएगी। क्लियर सबको? हम्म, चलो अब इसके बारे में थोड़ा सा और लिख लेते हैं, फिर से एक पेज जोड़ना पड़ेगा क्या है, फिर से एक पेज जोड़ लें यहाँ पे। आप बोलोगे कि मैम जी कितने पेज जोड़ती हो आप, कितने पेज जोड़ती हो, है ना।
तो यहाँ पर जब एमआरएनए के बारे में हम लिखेंगे हम्म तो क्या लिखेंगे बताओ? एमआरएनए का मतलब क्या होगा? संदेशवाहक। तो भाई ये जो एमआरएनए है, एम आर, अरे यार संदेशवाहक लिखना था यहाँ पे, तो ये क्या हुआ? संदेश वाहक, ठीक है। ये जो एमआरएनए है, ठीक है, इसका निर्माण कहाँ हो रहा है? केंद्रक, है ना। इसका निर्माण केंद्रक के अंदर, अरे भाई चल जा, केंद्रक के अंदर डीएनए के अनुलेखन के द्वारा होता है, है ना। केंद्रक के अंदर डीएनए के अनुलेखन, यानी कि अनुलेखन मतलब बार बार बता रही हूँ ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा होता है, ठीक। इतनी बात क्लियर सबको? एमआरएनए के बारे में सबसे पहले ये चीज़ जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि भाई एमआरएनए यानी कि मैसेंजर यानी कि संदेशवाहक आरएनए, इसका निर्माण केंद्रक के अंदर डीएनए के अनुलेखन यानी कि ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा हो रहा है। दूसरी चीज़ यहाँ आ रही है कि हमें यहाँ पर पॉली, हमें यहाँ पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के श्रृंखला के संश्लेषण, ये पेन मुझे लगता है ना मुझे बदलना ही पड़ेगा, आज तो सच्ची बहुत परेशान किया है इसने, है ना। संश्लेषण, अरे भाई ये तो गया मुझे लगता है। <laughs> अरे यार, संश्लेषण के लिए अमीनो एसिड, अमीनो अम्ल या अमीनो एसिड, अमीनो अम्ल को निश्चित, अरे यार निश्चित, क्यों भाई क्यों परेशान कर रहे हो, निश्चित क्रम में क्रम में जोड़ने की जोड़ने की सूचना निहित। सच में यार आज तो रुला दिया इस पेन ने। निहित होती है, है ना। दूसरी चीज ये, और लास्ट में इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि एक एम आर एन ए से क्या होता है। हाँ, एक एम आर एन ए से एक ही प्रोटीन, एक ही प्रोटीन क्या श्रृंखला, एक ही प्रोटीन श्रृंखला का निर्माण, अरे भाई दादा, निर्माण होता, अरे मम्मी होता है। ठीक है, समझ में आ गया है या नहीं आया? आज तो इस पेन ने रुला ही दिया यार, इतना सीरियसली होके पढ़ाना पड़ रहा है ना इस पेन के चक्कर में, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। आज ये पेन बदल देंगे, है ना, आज के आज ये पेन बदलेंगे हम। चलो फिर इसके बाद कहते हैं प्रोटीन श्रृंखला में कौन कौन से भाग होते हैं, जो हम अभी पढ़ रहे थे, है ना। क्या पढ़ रहे थे हम प्रोटीन श्रृंखला में? प्रोटीन श्रृंखला में भाग, ठीक है, कौन कौन से भाग होते हैं प्रोटीन श्रृंखला में। तो सबसे पहले मैंने क्या बोला, सबसे पहले नंबर वन पे हमारे पास क्या आता है, जी कैप। ठीक है, नंबर वन पे क्या है हमारे पास, जी कैप है। ये जी कैप क्या काम करता है, ये फाइव डैश, अरे भाई साहब, फाइव डैश सिरे से, सिरे, फाइव डैश सिरे पर यहाँ पर क्या होता है, अरे भाई <laughs> क्या ही करें मैडम बताओ, हैं। यहाँ क्या होता है, जो फाइव डैश सिरा होता है ना, यहाँ पर क्या है, यहाँ क्या ऐड होता है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, क्या बताया था, यहाँ पर क्या ऐड होता है फाइव डैश सिरे पर, हैं। अरे दादा <laughs> क्या लिखूं मैं बताओ, पर क्या होता है, अरे चल जाओ यार <laughs> क्या होता है, पर क्या होता है, हैं बोलो, गुआ, गुआवा है, गुआवा होता है, गुआ बोलो, गुआसिन, गुआनोसिन प्रोटीन। भाई साहब कसम से प्रोटीन की टोपी होती है, ठीक है, ये चीज आ जाती है। फिर दूसरा हमने क्या बोला था, पहला जी कैप होता है, दूसरा नॉन कोडिंग रीजन होता है और तीसरा कोडिंग रीजन होता है, ठीक है। ये क्या आ गया आपका नॉन कोडिंग रीजन, ठीक है, ये क्या है, नॉन कोडिंग रीजन हो जाता है। यहाँ पे क्या आता है नॉन कोडिंग रीजन में, यहाँ पर क्या होता है, किसी भी, किसी भी क्या अमीनो एसिड, अमीनो एसिड का क्या होता है, का क्या होता है, क्या होता है, कोडिंग नहीं होता, कोडिंग नहीं होती, ठीक है। यहाँ पर ये आता है दूसरे नंबर पे। तीसरे नंबर पे क्या आ जाता है हमारे पास, बताया था मैंने, हाँ, तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है कोडिंग रीजन। हम्म, क्या आ गया हमारे पास तीसरे नंबर पे, कोडिंग रीजन, कोडिंग रीजन, ठीक है। इस कोडिंग रीजन में क्या होता है, इस कोडिंग रीजन में क्या होता है भाई, यहाँ पर क्या होता है, हाँ, ये क्या है, नॉन कोडिंग रीजन के, नॉन कोडिंग रीजन के बाद नाइट्रोजन बेस अनुक्रम से बना, बना कोडॉन है, ठीक है। हम्म, और चौथे नंबर पे हमारे पास क्या आता है, पॉली ए टेल, है ना। चौथे नंबर पे क्या है हमारे पास, पॉली, चौथे नंबर पे पॉली ए टेल, ठीक है ना। ये क्या है, सबसे लास्ट वाला भाग है, ठीक है। क्लियर इतना, है ना, क्लियर हो गया है। तो चलिए भाई आज के लिए इतना ही करते हैं, है ना। मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली क्लास में, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा, उम्मीद करती हूँ कि यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है। बहुत पकली है, चलो कोई बात नहीं, है ना, थोड़ा सा और सही, ठीक है। तो मिलते हैं अपने अगली क्लास में, तब तक के लिए क्या करो, जो पढ़ा है उसको रिवाइज करते रहो। आज के लिए बस इतना ही था। हम्म, चलो फिर अगले लेक्चर के लिए रेडी रहो। बाय बाय, ख्याल रखो अपना।